नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि आपकी UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए एक क्लासें कवर की जा रही हैं। और देखिए, जब स्टेट PCS कहते हैं ना, तो आप देखते हैं कि सिविल सर्विस की तरह हर राज्य में आप उनका PCS exam होता है। जैसे आप देखिए UP PCS, Bihar PCS, Chhattisgarh PCS, Rajasthan PCS, Madhya Pradesh MPPSC, आप देख रहे हैं। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या और भी एग्जाम जो वनडे होते रहते हैं उनके लिए भी क्लासें महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो देखिए, सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा, चाहे आप लोग राज्य स्तर की किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो या केंद्र स्तर की किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, अगर आपके एग्जाम में, आपके पेपर में इतिहास से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये सभी क्लासें आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और आप देख रहे हैं कि हम लोग बहुत विस्तार से बात कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर कोई क्वेश्चंस जाएगा। और एक काम आप लोग कर सकते हैं और करना चाहिए, देखिए आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए, उनका मूल्यांकन करिए, उन्हें अच्छे से पढ़िए और आप लोगों को ये भी समझ में आएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और आप लोगों को ये भी मालूम चल जाएगा कि इतिहास से कितने क्वेश्चंस और किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो जरूर आप लोग देखिएगा। और एक जानकारी आप लोगों को दे दूं कि देखिए, आपका प्रीलिम्स का जो सिलेबस है, चाहे आप देखिए इतिहास आता हो या भूगोल हो, या आप देखिए संविधान की क्लासें हो, या आप देखिए कि आपकी अर्थव्यवस्था की हो या विज्ञान की हो, ये सभी आप लोगों को एक प्लेलिस्ट सूची में चैप्टर बाई चैप्टर मिल जाएंगी। उसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने भारत में जो सांप्रदायिकता हुई, उसके बाद जो देश का विभाजन हुआ, बंटवारा हुआ, आप सभी जानते हैं कि पहले पाकिस्तान और जो बांग्लादेश आप लोग देखते हैं ना, ये हमारा हिस्सा हुआ करता था। लेकिन आप देखिए ऐसी परिस्थिति बन गई कि पाकिस्तान को अलग करना पड़ा भारत से, तो उसी की बात हो रही है। और आप देखिए कि पहले बांग्लादेश भी पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और उसी समय बांग्लादेश आज़ाद हुआ था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और अभी देखिए, गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर हो, लद्दाख हो, इन सभी राज्यों की सीमा लगती है पाकिस्तान से। पंजाब आपका बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की सीमा लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
तो इसमें हम लोग देखेंगे कि आज की इस क्लास में कि स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न वर्गों की भूमिका क्या रही है। और आप देखते हैं कई लोग कहते रहते हैं इस संगठन की भूमिका नहीं रही है, इनकी भूमिका नहीं रही, उनकी भूमिका नहीं रही है। आप लोग इतिहास पढ़ते हैं, देखिए सभी किसी की भी, चाहे वो लेखक हो, चाहे आप देखिए क्रांतिकारी हो, या आप देखिए कवि हो, या आप देखिए पत्रकार हो, महिलाएं हो, पुरुष हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, किसी भी जाति का हो, इस देश की आज़ादी में सबका योगदान है। किसी के योगदान को हम लोग नहीं भुला सकते हैं। और आज की इस क्लास में हम लोग स्वतंत्रता आंदोलन में पूंजीपति वर्ग, जो एक तरह से आप कहिए व्यापारी थे, उनकी क्या भूमिका रही है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और स्वतंत्रता आंदोलन में जो मध्यम परिवार थे, मध्यम वर्गीय था, उनकी भूमिका क्या रही है, उनका योगदान क्या रहा है। स्वतंत्रता आंदोलन में कृषक मजदूर वर्ग की भूमिका क्या रही है, किसानों की, मजदूरों की भूमिका क्या रही है। और आप देखेंगे कि आगे हम लोग स्वतंत्रता भारतीय स्वाधीनता संघर्ष में उदारवादी अंग्रेजों की भूमिका क्या रही है। तो अंग्रेजों की भूमिका भी है कुछ अंग्रेजों की, आप समझिए, भारत को आजाद कराने में। और उसके बाद हम लोग भारत की स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं का योगदान क्या रहा है। आप देखिए महिलाओं ने भी पीछे नहीं रही हैं, महिलाओं ने भी आज़ादी की लड़ाई लड़ी है। और आप देखिए बहुत सारी महिलाएं जेल भी गईं, आप देखिए, तो इस पर भी हम लोग बात करेंगे। और स्वाधीनता संग्राम में मुसलमानों की क्या भूमिका रही है स्वतंत्रता आंदोलन में, उस पर भी बात करेंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग आप लोगों को मिल जाएंगे जो कह देते हैं कि मुस्लिमों ने तो आप देखिए आज़ादी की लड़ाई लड़ी ही नहीं है, लेकिन ये सब गलत है। आप सभी जानते हैं, चाहे वो स्वतंत्रता सेनानी में आप देखिए उदारवादी हों, चाहे उग्रवादी हों, सभी का योगदान हमारी इस आज़ादी में, जो आज हम लोग आज़ाद हैं ना, इसमें देखने को मिलेगा। इतने आसानी से नहीं मिला है। आप सभी जानते हैं कि इतने सारे लोगों की डेथ हुई, मतलब आप सोचिए उन्हें फांसी दे दी गई, उन्हें तरह तरह की यातनाएं झेलनी पड़ी। आप सोचिए कि उनका परिवार की घर में डेथ हो रही थी, वो जेल में बंद थे। आप समझ रहे हैं, गांधी जी के बारे में देख लीजिए, गांधी जी जेल में थे, उनकी पत्नी की डेथ हो गई। चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न वर्गों की भूमिका किस तरह से रही है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की गिनती आधुनिक समाज के सबसे बड़े आंदोलनों में की जाती है और विभिन्न विचारधाराओं और वर्गों को इस आंदोलन में राजनीतिक रूप से सक्रिय होने के लिए प्रेरित किया और शक्तिशाली औपनिवेशिक साम्राज्य को घुटने टेकने के लिए विवश किया। और आप देखेंगे यह आंदोलन मूलतः भारतीय जनता और ब्रिटिश उपनिवेशवाद के हितों के बीच आधारभूत अंतर्विरोधों का नतीजा था। और प्रारंभ से ही राष्ट्रवादियों ने इन अंतर्विरोधों को पहचाना। जब से अंग्रेज आए हमारे यहाँ और उन्होंने अपना देखिए शोषण करना शुरू किया, तभी हमारे कुछ लोग समझ चुके थे और उन्होंने आप देखिए कि उसका विश्लेषण किया, उन्हें पहचाना और आप देखेंगे कि जनता के सामने, लोगों के सामने, भारतीयों के सामने उसे रखा भी।
और समय रहते इन लोगों ने उपनिवेशवाद की वैज्ञानिक विश्लेषण की पद्धति का विकास किया और अपने अनुभवों को जनता के समक्ष प्रस्तुत किया। और राष्ट्रीय नेताओं ने एक सुस्पष्ट उपनिवेशवाद विरोधी विचारधारा का विकास किया और इस राष्ट्रीय आंदोलन का आधार बनाए। और आप देखेंगे यह आंदोलन अपने विभिन्न रूपों और चरणों में आधुनिक राजनीति को जनता तक ले गया और इस तरह यह आंदोलन एक तरह से सर्वग्राह्य बन गया था। पहले आप देखेंगे शुरुआत में आपने देखा होगा कुछ लोग इसमें भाग ले रहे थे, पढ़े लिखे लोग भाग ले रहे थे। फिर आपने देखा है किसान, मजदूर सब शुरू हुए और अंत तक आते आते आपने देखा है कि पूरा भारत एक होकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहा था। शुरुआत में 1857 की क्रांति में आपने देखा होगा कुछ लोग अंग्रेजों की मदद भी कर रहे थे, कुछ लोग आप देखिए तटस्थ बने हुए थे, उन्हें कोई मतलब नहीं था। लेकिन आगे चलकर सभी की समझ में आ गया था कि उनका शोषण हो रहा है। वो शोषण का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन अंग्रेज उनका शोषण कर रहे हैं। विभिन्न देशीय वर्गों को इस आंदोलन में अपना उज्जवल भविष्य दिखाई देने लगा। हालांकि राष्ट्रवादियों ने इसके लिए व्यापक प्रशिक्षण कार्य भी जाने अनजाने में चलाया और भारतीय जनचेतना को आंदोलन के प्रति जागरूक किया। और इस जागरूकता ही का क्या ही परिणाम था कि भारत के विभिन्न वर्गों ने राजनीतिक प्रशिक्षण प्राप्त कर इस आंदोलन में अपनी सहभागिता दी, यानी कि शामिल हुए। अब बात करते हैं स्वतंत्रता आंदोलन में पूंजीपति वर्ग की भूमिका है। और पूंजीपति वर्ग की बात करते हैं हम लोग तो सीधा सा मतलब आप लोग याद रखिएगा, इसे आप लोग व्यापारी कह सकते हैं, बिजनेसमैन कह सकते हैं, जिनके पास पूंजी थी, समझ रहे हैं आप लोग। तो पूंजीपति आप लोग किसी एक कई बार आपके पूछ लेता है पूंजीपति होते क्या हैं, ठीक है। तो इस एक तरह से आप लोग जरूर इनके बारे में याद रखा करिएगा। और पूंजीपतियों का मतलब एक तरह से आप देखते हैं व्यवसाय में निवेश करने से या व्यवसाय में सक्षम होते हैं और व्यवसाय करने के लाभ या लाभ इन्हें मिलता भी है, आप सभी जानते हैं। तो इनके बारे में याद रखा करिएगा आप लोग। और पूंजीपतियों के बारे में आप सभी को मालूम है कि देखिए क्या रहता था कि पूंजीपति हमारे यहाँ के जो पूंजीपति थे और जो ब्रिटिश अंग्रेजों के पूंजीपति थे, हमारे यहाँ के पूंजीपतियों पर आपने देखा होगा कि वो टैक्स लगाते थे और वहाँ के मुक्त व्यापार उन्हें उनके लिए रहता था। तो हमारे पूंजीपतियों का भी शोषण किया इन्होंने। और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अपने प्रारंभिक चरण 19वीं शताब्दी में के उत्तरार्ध में मुख्यतः शिक्षित वर्ग तक ही सीमित था और समय के साथ इसने अपने सामाजिक आधार विस्तृत किया और कई वर्ग इसमें शामिल हो गए, विस्तार किया अपना। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत में आधुनिक पूंजीपति वर्ग का उदय हुआ और प्रथम विश्व युद्ध के समय इन पूंजीपतियों की संख्या कम थी, लेकिन इनकी पूंजी निवेश क्षमता कम नहीं थी। और मुख्य बात यह थी इसमें कि आप देखेंगे कि वे उस समय तक औपनिवेशिक शासन के समर्थन पर निर्भर थे और यह संभव नहीं था कि वे औपनिवेशिक शासन का खुला विरोध करते। अगर विरोध करते तो आप देखिए इन्हें भी नुकसान उठाना पड़ता। और यह संभव नहीं था कि औपनिवेशिक शासन का खुला विरोध करते। और 1905 से लेकर 1908 के स्वदेशी आंदोलन से वे लोग बाहर ही रहे। यानी कि आप देखिए कि स्वदेशी जब आंदोलन चलाया गया तो उसमें इन्होंने पूंजीपतियों का योगदान नहीं रहा, पूंजीपति बाहर ही रहे। असहयोग आंदोलन के समय कई लोग इसमें शामिल हुए, कई पूंजीपति शामिल हुए और पुरुषोत्तम दास, ठाकुर दास जैसे बड़े पूंजीपतियों ने इस आंदोलन का विरोध भी किया था। और इसके बाद के काल में इनकी स्थिति में परिवर्तन आया और पूंजीपतियों के एक बड़े वर्ग ने स्वतंत्रता आंदोलन को अपना समर्थन भी दिया। और बहुत सारे आप देखिए पूंजीपतियों के मन में ये भी डर था कि अगर आप सोचिए कि अंग्रेज यहाँ से चले गए तो अभी जो उन्हें संरक्षण मिला हुआ है, हो सकता है कि आप देखिए जो भारत में उग्रवादी थे और आप देखिए जिन्हें आप लोग क्या कह देते हैं, वामपंथी भी कह देते हैं, उनका कब्जा से डरते थे कि वो अगर कहीं उग्र हो गए तो हमें भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। भारतीय पूंजीवाद का विकास और भूमिका अगर आप देखें तो 20वीं शताब्दी के प्रारंभ के तुरंत बाद ही भारतीय अर्थव्यवस्था में आयात प्रतिस्थापन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। और आयात का मतलब होता है कि हम लोग कुछ खरीद रहे हैं और निर्यात का मतलब होता है कि हम लोग कुछ बेच रहे हैं। और इसीलिए आप लोगों से कहते हैं अगर टाइम है आप लोगों के पास तो आप लोग NCERT book जरूर पढ़िएगा, एक बेस आपका मजबूत होगा। दोनों विश्व युद्धों और 1930 के दशक की विश्वव्यापी आर्थिक मंदी के समय भारतीय अर्थव्यवस्था पर साम्राज्यवाद की पकड़ कमजोर हुई और भारतीय उद्योगों के विकास की प्रक्रिया में तेजी आई और इसकी वजह से विदेशी आयातित वस्तुओं को देशी उत्पादन से प्रतिस्थापित किया जाने लगा। मान लीजिए उदाहरण देता हूं आप लोगों को, बस समझ में आना चाहिए, कोई भी उदाहरण कहीं भी सेट आप लोग करिएगा। अभी आप देखते हैं कि हम सभी जानते हैं कि 70% से 80% हम लोग कच्चा तेल आयात करते हैं। लेकिन अगर आप सोचिए कि अगर हम लोग उत्पादन हमारे यहाँ होने लगे कच्चा तेल का तो हमारा आयात घट जाएगा, समझ रहे हैं आप लोग, तो उसी की बात हो रही है। और इस अवधि में देसी उद्योगों के विकास के लिए स्वतंत्र भारतीय पूंजी का प्रबंध किया गया। दूसरे शब्दों में भारतीय पूंजीपति विदेशी पूंजीपतियों के छोटे भागीदार के रूप में नहीं बल्कि स्वतंत्र पूंजी के आधार पर आगे बढ़ने लगे। और भारतीय पूंजीवाद अपने दीर्घकालिक वर्गीय हितों को साम्राज्यवाद से जोड़कर नहीं देखा और भारतीय पूंजीवाद के स्वतंत्र एवं तेज विकास के कारण पूंजीपति वर्ग में साम्राज्यवाद विरोधी दृष्टिकोण सुदृढ़ हुआ। एक और आपको बता दूं, साम्राज्यवाद हो रही बात तो एक तरह से आप सोचिए, आप लोग कह देते हैं ना कि हमारा साम्राज्य है, तो साम्राज्यवाद उसे ही साम्राज्यवाद कह देते हैं आप लोग।
और इसमें आप लोग देखेंगे कि वह दृष्टिकोण है जिसके अनुसार कोई महत्वाकांक्षी राष्ट्र, जैसे अंग्रेज हो गए, आप समझिए इंग्लैंड हो गया, ठीक है, और महत्वाकांक्षी राष्ट्र अपनी शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए अन्य देशों के प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेता है। वह हस्तक्षेप राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक या अन्य किसी प्रकार का भी हो सकता है। और इसका सबसे प्रत्यक्ष रूप किसी क्षेत्र को अपने राजनीतिक अधिकार में ले लेना, उस क्षेत्र के निवासियों को विविध अधिकारों से वंचित कर देना, जो आप देखते हैं कि हमारा हुआ भी। और देश के नियंत्रित क्षेत्रों को साम्राज्य कहते हैं। भारत साम्राज्य ही तो था अंग्रेजों का, तो इसी की बात हो रही है, ठीक है। और वाद का मतलब होता है विचारधारा से एक तरह से, ये भी आप लोग याद रखिए। गांधीवाद कह देते हैं ना, तो गांधीवादी विचारधारा। इस समय कई देशों में पूंजीवाद अपने विरुद्ध उत्पन्न खतरों के लिए साम्राज्यवाद का समर्थन किया और चीन में पूंजीपतियों ने बढ़ते वामपंथी जनांदोलन के प्रति साम्राज्यवाद का सहयोग किया। और यह परिस्थिति भारत में भी उत्पन्न हुई, जहां लोकप्रिय वामपंथी आंदोलन के प्रति पूंजीपति वर्ग में साम्राज्यवाद से सहयोग या समझौता नहीं किया, बल्कि अपने सभी साधनों से राष्ट्रीय आंदोलन के दक्षिणपंथी वर्ग को सशक्त करने का, मजबूत करने का इन्होंने प्रयास किया। और आप सोचिए कि अंग्रेज तो चले जाएंगे, रहना तो भारत में ही है, तो इनसे तो समझौता करना ही पड़ेगा। साम्राज्यवाद और राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति अपना रुख निर्धारित करने की प्रक्रिया में ही भारत का पूंजीपति वर्ग एक राजनीतिक तत्व के रूप में सामने आया। भारतीय वाणिज्य, वित्तीय और औद्योगिक हितों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर के संगठन की आवश्यकता थी जो औपनिवेशिक सरकार को अपने दृष्टिकोण से प्रभावित कर सके। और इस उद्देश्य से आप देखेंगे 1927 में Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry यानी कि फिक्की की स्थापना की गई। और फिक्की धीरे धीरे देश के तत्कालीन राजनीति में प्रभावपूर्ण हस्तक्षेप प्रारंभ किया इसने। और पूंजीपतियों ने राष्ट्रीय संघर्ष हेतु संवैधानिक मार्ग का समर्थन किया, उन्होंने किसी आंदोलन का पक्ष नहीं लिया। और आप देखिए पूंजीवादियों ने साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन को पूंजीवाद विरोधी आंदोलन में बदलने का खतरा भी महसूस किया, क्योंकि किसी आंदोलन के लंबे अवधि के कारण जनता में व्यापक उग्र सुधारात्मक चेतना फैलने का डर था और साथ ही पूंजीपतियों के तत्कालिक आवश्यकताओं के लिए भी साम्राज्यवादी शासन सहयोग की आवश्यकता थी। और अंग्रेज थे तो आप देखिए कि पूंजीपति भी उनकी छत्र छाया में सुरक्षित थे और उन्हें लगता था कि आप देखिए डर सताया रहता था कि अंग्रेज जैसे ही भागे, या आप देखिए जो भी हमारे यहाँ के उग्रवादी हैं खासकर, यानी कि आप देखिए कि गरम दल कह लीजिए आप लोग, गरम लोग, तो वो हमारे ऊपर भी कब्जा ना करने लगे। वामपंथियों की विचारधारा तो आप जानते ही हैं, पूंजीपतियों के खिलाफ ही बोलते हैं वो। पूंजीवादियों का विचार था कि परिषदों और विधायिकाओं जैसे मंचों के सहयोग से अपने हित में सरकारी नीतियां बनवाई जा सकें, अन्यथा सरकार अपने निष्ठावान सहयोगियों के साथ मिलकर पूंजीवादियों के विरुद्ध नीतियां तैयार करा लेती है। इन बातों को ध्यान में रख के पूंजीपतियों ने औपनिवेशिक शासन द्वारा बनाए गए तमाम मंचों का न केवल समर्थन किया बल्कि कई बार उसमें हिस्सेदारी भी की। और आप देखिए जो अभी भी पूंजीपति होते हैं वो कानून की लड़ाई लड़ते हैं, वो संविधान के हिसाब से लड़ाई लड़ते हैं। और आपने देखा होगा कि वो आमने सामने की लड़ाई तो कभी नहीं लड़ेंगे, तो ऐसा ही इनका ही रवैया था। और 1930 के दशक के अंत में भारतीय पूंजीपति वर्ग का एक प्रभावी गुट कांग्रेस का समर्थन जरूर करने लगा था, लेकिन कांग्रेस पर उनका प्रभाव नगण्य था। और साम्राज्यवाद के समक्ष आर्थिक राष्ट्रवाद की मांग केवल पूंजीपतियों के हितों का ही नहीं बल्कि पूरे देश की जनता की मांगों का प्रतिनिधित्व करती थी। और आर्थिक राष्ट्रवाद के सिद्धांत की रूपरेखा उस समय बनाई गई जब भारतीय पूंजीपतियों का एक वर्ग के रूप में अभी संगठित नहीं हुए थे। और यह कहना गलत होगा कि आर्थिक राष्ट्रवाद की मांग इस सिद्धांत का निर्माण पूंजीपति वर्ग के दबाव में कांग्रेस ने प्रस्तुत किया था। और दूसरी ओर आप देखें, पूंजीपतियों ने भी कांग्रेस को कभी अपना वर्गीय दल नहीं माना, लेकिन पूंजीपतियों ने यह प्रयास अवश्य किया कि राष्ट्रीय आंदोलन उग्रवादी ना हो जाए और अर्थात कांग्रेस समाजवादियों और साम्यवादियों के प्रभाव में न आ जाए। इस दृष्टिकोण के साथ उसने कांग्रेस के दक्षिण पंथ को मजबूत बनाने का प्रयास किया। और स्वतंत्रता आंदोलन में अब देखिए मध्यम वर्ग की भूमिका क्या रही है, इसे भी आप लोग देख लीजिए। भारत में मध्यम वर्ग का उदय औपनिवेशिक शासन की देन थी और इस वर्ग में सरकारी और ऑफिस कर्मचारी, पेशेवर लोग, छोटे व्यापारी और कारीगर शामिल थे। और ब्रिटिश शासन के दौरान एक नए प्रशासनिक व्यवस्था की शुरुआत हुई और जिससे सरकारी ऑफिस कर्मचारियों का जन्म होता है। व्यापार, उद्योग, बीमा, डाक, तार, रेलवे आदि में बहुत से आप देखेंगे कि बहुत से कर्मचारी नियुक्त हुए। और अंग्रेजी शिक्षा ने भारत में एक ऐसे वर्ग को जन्म दिया जो रंग एवं राष्ट्रीयता में भारतीय थे, किंतु मिजाज में से अंग्रेज और विदेशी संस्कृति और नैतिक मूल्यों में उनकी आस्था थी। एक तरह से आप ये देखिए आज के समय में आप देखिए कि मान लीजिए कोई भारतीय हो, नागरिकता भारतीय हो उसकी, आप देखिए रंग स्वाभाविक सी बात है कि यहाँ का होगा तो ऐसा ही रहेगा, लेकिन वो आप देखिए कि अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त कर लेता है तो जो उसका मिजाज होता है वो अंग्रेजों जैसा हो जाता है, उसकी संस्कृति नैतिकता मूल होते हैं ना, वो अंग्रेजों में बदलने लगते हैं, वो अंग्रेजी बोलने लगते हैं, दिखावा आप देखते हैं अंग्रेजों जैसा करने लगते हैं। तो उसी की बात हो रही है। पेशेवर लोगों में डॉक्टर, वकील, लेखक, पत्रकार जैसे विद्वान लोग शामिल थे और इन्हीं लोगों ने उन बुद्धिजीवियों का जन्म हुआ जो उदारवादी विचारधारा में आस्था रखते थे और भारत की पुरातन पंथी अतीत से छुटकारा पाकर नए सामंतवादी समाज की स्थापना का आदर्श इनके सामने था। और इसका दृष्टिकोण राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति उदासीन रहा, क्योंकि ब्रिटिश प्रशासन में इन्हें कई सुख सुविधाएं भी उपलब्ध थीं। 19वीं शताब्दी में भारतीय प्रशासनिक सेवाओं में भी इन्होंने प्रवेश पाया और जहां काफी मान सम्मान प्राप्त था। और अंग्रेजी शिक्षा के कारण इनका अंग्रेजी शासन की न्यायप्रियता में भी विश्वास था।
आप सोचिए कि आज आपकी सरकार है, आज भी सरकारी कर्मचारी आप देखते हैं तो आप देखते हैं कि सरकार से उन्हें काफ़ी फायदा मिलता है, वो इसलिए तटस्थ रहते हैं, वो चुप रहते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे आगे मध्यम वर्ग के लोग जो प्रबुद्ध विचार के थे, उन्होंने ही भारतीय राष्ट्रीयता की भावना और चिंतन को आगे बढ़ाने का कार्य किया और यही बुद्धिजीवी वर्ग राष्ट्रीय आंदोलन के सूत्रधार बने। भारतीय पुनर्जागरण के जन्मदाता राजा राम मोहन राय उदारवादी मूल्यों से प्रेरित थे। तो इनके बारे में जरूर याद रखिए, ये पूछ लेता है वनडे एग्जाम में कई बार। भारतीय पुनर्जागरण के जन्मदाता राजा कौन थे? राजा राम मोहन राय, ठीक है। भारतीय समाज को पुरानी रूढ़िवादी दशा से निकालकर नए मूल्यों के आधार पर स्थापित करना चाहते थे और 19वीं सदी में शिक्षा के प्रसार और सीमित स्वतंत्रता वाली प्रेस ने बुद्धिजीवी वर्गों को और उभारा और इस तरह से मध्यम वर्ग निसंदेह ब्रिटिश शासन का then था। और प्रत्येक समाज में इन मध्यम बुद्धिजीवी वर्ग की भूमिका चिंतन और चेतना के क्षेत्र में मुख्य रहती है। और भारत में भी यही हुआ जब ये प्रबुद्ध वर्ग यह महसूस किया कि अंग्रेजी शासन भारत में उदारवादी लोकतांत्रिक शासन के रूप में नहीं बल्कि शोषणात्मक विदेशी शासन के रूप में, तो उन्होंने भारतीयों में राष्ट्रीय चेतना का स्वर फूंका और इस शिक्षित मध्यम वर्ग ने भारतीय समाज पर आलोचनात्मक दृष्टि डाली और उसमें सुधार के लिए प्रयास भी किया और राजा राम मोहन राय इसके अग्रदूत बने। सामाजिक बुराइयों से लड़ने के लिए उन्होंने ब्रह्मा समाज की स्थापना भी की और स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की और स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। ये नाम आप लोग देखिए जिससे जुड़े हुए हैं उसे याद रखिएगा, पूछ लेता है आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की किसने की थी, तो ये पॉइंट नोट कर लीजिए आप लोग, ठीक है। और इस समय सामाजिक चेतना के साथ साथ राजनीतिक चेतना का भी विकास हो रहा था। भारतीय शिक्षित वर्ग मध्यम वर्ग अंग्रेजी शासन के अंतर्गत कठिनाइयों का सामना किया इन्होंने। कृषक मजदूरों की तुलना में यह वर्ग साम्राज्यवाद के उद्देश्यों और औपनिवेशिक शासन के स्वरूप को अधिक स्पष्टता से समझकर उनका विश्लेषण कर सकता था। और प्रारंभ में इस वर्ग की धारणा थी कि संचार साधनों का विकास और रेल लाइनें आदि भारतीयों के लिए लाभदायक साबित होंगे और इस धारणा के कारण ही उन्होंने अंग्रेजी नीतियों का समर्थन भी किया था शुरू में। लेकिन धीरे धीरे यह स्पष्ट होने लगा कि अंग्रेजी नीतियां औपनिवेशिक हितों के लिए थीं, जैसे कि भारतीय मध्यम वर्ग की अंग्रेजी शासन की स्थिति की अनुभूति हुई और उसने औपनिवेशिक शासन का विरोध प्रारंभ कर दिया। इन्हें लगता था कि आप देखिए रेलवे बिछाई जा रही है तो हमारे लिए बिछाई जा रही है, लेकिन आप देखिए कि अंग्रेज दूर दराज तक आसानी से पहुंच बनाना चाहते थे, इसलिए अपनी व्यवस्था कर रहे थे। कृषक मजदूरों और जनजातियों ने विद्रोह का रास्ता अपनाया और जबकि जबकि मध्यम वर्ग ने अंग्रेजी नीतियों की आलोचना करते हुए किताबें लिखी, लेख लिखे और समाचार पत्रों के माध्यम से जनजागरण का प्रयास भी किया। इस वर्ग ने विभिन्न संगठनों और समितियों का भी गठन किया और 1858 में भारतीय प्रशासन का उत्तरदायित्व अंग्रेजी राज ने सीधे अपने हाथ में ले लिया। 1857 की क्रांति के बाद, जिसने मध्यम वर्ग में एक नई आशा जागृत की और उन्होंने सोचा कि अंग्रेज भारत का आर्थिक शोषण बंद करके भारतीयों के कल्याण हेतु कार्य करेंगे। लेकिन बहुत जल्द ही उन्हें यह अनुभव हुआ कि भारतीयों का शोषण अब भी बरकरार है। और अतः आप देखेंगे मध्यम वर्ग की राजनीतिक गतिविधियां और तेज हो गई और नए नए संगठनों की स्थापना होने लगी। और इस प्रारंभिक संगठनों ने इन नवीन संगठनों की तुलना करें तो यह संगठन निसंदेह राजनीतिक उद्देश्यों से प्रेरित था और इनका मुख्य उद्देश्य अंग्रेजी नीतियों का प्रस्तावों एवं अपीलों के माध्यम से विरोध करना था। जन जागृति के लिए इन्होंने सार्वजनिक सभाओं का रास्ता भी अपनाया और जिसमें राष्ट्रीय मुद्दों पर बहस होती थी। और वास्तव में आप देखेंगे कि वास्तव में इन संगठनों ने वर्ष 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की भूमिका तैयार की थी। आप सभी जानते हैं कि 1885 में कांग्रेस की स्थापना हो गई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की। उस समय आज़ादी के लिए एक तरह से ऐसे स्थापना की गई थी, लेकिन आगे चलकर आप देखते हैं कि ये क्या बन गया, राजनीतिक पार्टी आज है, आप देखते हैं कांग्रेस। और इस समय शासन ने कुछ दमनकारी कानून भी पारित किए, जैसे वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, प्रशासनिक सेवाओं के लिए उम्र सीमा का कम करना। भारतीयों ने इन नीतियों का तीव्र विरोध भी किया। और इसी बीच इल्बर्ट बिल संबंधी मुद्दा भी सामने आया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, इसका ये आप देखेंगे 1878 में आया था और देसी प्रेस अधिनियम पारित किया गया ताकि भारतीय भाषाओं की जो पत्र पत्रिकाएं थीं और इन पर कड़ा नियंत्रण रखा जा सके। और उस समय लॉर्ड लिटन भारत के वायसराय थे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। दूसरा अल्बर्ट या इल्बर्ट बिल था। इसमें आप देखेंगे दीवानी मामलों में कोई भेदभाव नहीं था। लॉर्ड रिपन की परिषद के साथ विधि सदस्य इल्बर्ट ने इस अन्याय को दूर करने के आशय का एक विधेयक 2 फरवरी 1883 को प्रस्तुत किया। भारतीय न्यायाधीशों को भी यूरोपीय अपराधियों के मुकदमे सुनने का अधिकार दिया गया था, इसे ही इल्बर्ट बिल कहा गया था। बाद में इसका विरोध भी किया गया। इस तरह धीरे धीरे भारतीयों के मन में भी यह भावना हुई कि उपनिवेशिक हित में उनके सारे हितों की कुर्बानी दी जाएगी। और 1880 का दशक आते आते एक राष्ट्रीय संगठन की आवश्यकता अत्यंत मजबूत हो गई और इसी का परिणाम था कि इन मध्यम वर्गों के प्रयास और प्रेरणा के फलस्वरूप सन 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है। बाद के सभी आंदोलन में इस मध्यम वर्ग की अग्रणी भूमिका रही और जिसमें अन्य कई वर्ग सहयोगी सिद्ध हुए।
अब हम लोग स्वतंत्रता आंदोलन में किसान यानी कि कृषक और मजदूर वर्ग की क्या भूमिका रही है, इसकी बात कर लेते हैं। भारत में औपनिवेशिक सत्ता की स्थापना के बाद सबसे पहले अगर कोई प्रभावित हुआ तो वो किसान वर्ग ही था। और औपनिवेशिक राजस्व प्रणाली के फलस्वरूप ग्रामीण क्षेत्रों में भूस्वामी और महाजन वर्ग काफी शक्तिशाली बनकर उभरे और इस तरह विदेशी हुकूमत और इन भारतीय शासकों के खिलाफ 19वीं सदी में ही किसान छटपटाने लगे थे और कई बार विद्रोह भी छोटे हुए और आंदोलन भी हुए, लेकिन 20वीं सदी में इस कृषक असंतोष को राष्ट्रीय आंदोलन ने पहचान दिलाई। वो कह रहे हैं ना कि सबका शोषण हो रहा था, लेकिन किसी को पहले मालूम चल गया, किसी को बाद में मालूम चला। प्रथम विश्व युद्ध के बाद ही परिस्थितियों में कृषक वर्ग अधिक आंदोलित हुए और आप देखेंगे इस समय कई किसान सभाएं भी आयोजित की गईं और इस समय तक भारतीय राजनीति में गांधी जी का आगमन भी हो चुका था। और आप देखते हैं कि गांधी जी आने के बाद पहली बार चंपारण जाते हैं, किसानों की समस्याएं थी वहां, और गांधी जी ने देश को एक नई आर्थिक और राजनीतिक दिशा प्रदान की। और चूंकि वह अपने आंदोलन के आधार को बड़ा बनाना चाहते थे और उन्होंने ग्रामीण जनता और कृषक किसानों को भी अपने आंदोलन में शामिल किया। और आपको बता दूं कि देखिए, किसान अपनी मर्जी से खेती नहीं कर सकते थे, क्या फसल बोना है ये भी तय नहीं कर सकते थे, उन पर लगान आप देखिए लगा दिया जाता था, यानी कि आप सोचिए कि उनका हर तरह से शोषण किया जा रहा था। और अप्रैल 1917 की बात है, गांधी जी सबसे पहले चंपारण में अपना राजनीतिक आंदोलन शुरू करते हैं। और आप लोगों को एक और बात बता दूं, ऐसा कई विद्वान इतिहासकार कहते हैं कि गांधी जी को इस तरह के किसी आंदोलन की जरूरत थी और चंपारण को गांधी जी की जरूरत थी, दोनों की पूर्ति हो गई। और यहाँ लगभग 850 गांव के 8000 से अधिक कृषकों ने यूरोपीय बागान मालिकों के विरुद्ध अपना बयान दिया। गुजरात के खेड़ा में भी कृषकों ने सत्याग्रह किया और जिसे गांधी जैसे कई नेताओं ने अपना नेतृत्व प्रदान किया। और आंदोलन में अधिकारियों की दमनात्मक कार्रवाई के बावजूद कृषकों ने आंदोलन में बड़े उत्साह से भाग लिया। और इस तरह अब राष्ट्रीय आंदोलन के राष्ट्रीय नेतृत्व को भी कृषकों के मांगों की उपेक्षा करना संभव नहीं था और कृषकों को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने हेतु उनकी मांगों को अपने कार्यक्रम में शामिल करना आवश्यक हो गया। अब आप देखिए, राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा हो, देश की आज़ादी को आंदोलन चल रहा हो, लेकिन आप सोचिए उसमें अगर किसानों की मांगें भी शामिल ना हो तो किसान किस लिए मदद करेंगे? आप समझ रहे हैं, उनकी भी मांगें भी रखनी चाहिए, मजदूरों की मांगें भी देखनी चाहिए। और गांधी जी ने आके सबसे पहले यही किया, उनकी मांगें जो थी उन्हें भी राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल कर लिया, तो वो भी उनका भी जुनून आ गया कि हमें भी कुछ मिलेगा।
असहयोग आंदोलन के दौरान कांग्रेस के अनेक महत्वपूर्ण नेताओं ने कृषकों के बीच काम किया ताकि उन्हें आंदोलन में शामिल कर सकें। नेहरू ने उत्तर प्रदेश में प्रतापगढ़ में अवध काश्तकारी विधेयक के खिलाफ कृषकों को संगठित किया, एक किया और इसी अन्य कई आंदोलन देश भर में हुए और कृषकों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। पंजाब में अकाली लहर के अंतर्गत गुरुद्वारों को महंतों के प्रभाव से मुक्त कराने और ब्रिटिश विरोधी आंदोलन के प्रति अपनी हमदर्दी व्यक्त करने के लिए हजारों कृषकों ने विदेशी दमन के विरुद्ध महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और अपनी बरक सहयोग की नीतियों की वजह से कांग्रेस अभी भी कृषकों को सहयोग देने के लिए तैयार नहीं थी। और आप देखेंगे प्रथम विश्व युद्ध के बाद कृषकों ने एक हद तक संगठित होकर आंदोलन में हिस्सा लिया, लेकिन ये आंदोलन अल्पकालिक ही थे। दूसरी ओर आप देखेंगे अभी तक कृषकों ने स्वयं के लिए जितने भी प्रयास किए थे उनका कोई स्थायी हल नहीं निकल सका था और कृषकों ने इन आंदोलनों में महत्वपूर्ण अपनी मूलभूत आर्थिक मांगों को की वजह से हिस्सा लिया और किसी आकस्मिक राजनीतिक योजना की वजह से नहीं। असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद प्रांतों में स्वतंत्र किसान संगठनों का गठन किया गया, लेकिन कांग्रेस अभी भी कृषकों के पक्ष में ठोस कार्यक्रम नहीं बना सका और अब इस दिशा में साम्यवादियों ने अपना प्रयास प्रारंभ किया। और आप देखें साम्यवादी, वामपंथी ये आते हैं और किसान इनसे बड़े जल्दी जुड़ते भी हैं, क्योंकि इन्होंने आप देखिए सबसे अच्छा काम ये किया, किसान मजदूरों की बात की, और जब उनके हितों की कोई बात करेगा तो उनसे उनका जुड़ाव भी स्वाभाविक सी बात है। और 1928-29 में गुजरात के बारदोली जिले में किसान संघर्ष फूट पड़ा, जिसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, जो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के पहले गृह मंत्री, उप प्रधानमंत्री थे। और जो आप लोग देश देखते हैं ना, एक करने में इसमें सरदार पटेल साहब का बहुत बड़ा योगदान है। इसमें किसानों की अधिकांश मांगें मान ली गई और इससे कृषकों के आंदोलन को विश्वसनीयता मिली और आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली। अब आप देखिए कोई आप काम कर रहे हैं, थोड़ी बहुत भी सफलता मिल जाती है तो आपके अंदर जुनून आ जाता है। वास्तव में अब कांग्रेस का वामपंथी समूह किसानों की मांगों को उठाने लगी थी और 1930 के दशक के प्रारंभ में बिहार उत्तर प्रदेश में किसान सभाएं गठित हुई और जिन्होंने अपने हक में कई अधिनियम पारित करवाए, लेकिन कृषकों की हालत पूर्व की तरह बनी रही और कृषकों यानी कि किसानों में असंतोष की भावना पनपती रही और यह आगे चलकर और संगठित कृषक आंदोलन के रूप में सामने आई। 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा ने किसान आंदोलन को राष्ट्रीय आंदोलन में नई दिशा प्रदान की और इस समय कई अन्य प्रदेशों ने कृषकों ने अपने आंदोलन द्वारा स्वतंत्रता संघर्ष को आगे बढ़ाया। बंगाल में तिभागा आंदोलन, जबकि तेलंगाना क्षेत्र में कृषक आंदोलन भी हुए।
और 19वीं सदी के उत्तरार्ध में आधुनिक उद्योगों की शुरुआत के साथ भारत में आधुनिक मजदूर वर्ग का भी उदय होता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के विकास के साथ ही इन मजदूरों का एक अखिल भारतीय वर्ग के रूप में विकास होता है। और 19वीं शताब्दी के अंतिम दौर में राष्ट्रवादी बुद्धिजीवियों ने मजदूर वर्ग को अपने आंदोलन में शामिल करना शुरू किया। हालांकि इसके पूर्व मजदूर वर्ग कई आंदोलन और हड़तालें कर चुके थे, लेकिन छिटपुट, असंगठित और स्वतः स्फूर्त थे और जिनका कोई व्यापक राजनीतिक प्रभाव सामने नहीं आया। आप देखते हैं कि ये सभी वर्ग अपने अपने स्तर पर पहले भी आंदोलन कर रहे थे, लेकिन आप देखिए संगठित ना होने के कारण इन्हें आसानी से दबा दिया जाता था, इनका दमन कर दिया जाता था। प्रारंभ में मजदूरों की हालत सुधारने के लिए कुछ संगठित प्रयास भी किए गए, जिसे 1870 के दशक में समाज सेवा के रूप में शुरू किया गया, लेकिन इससे किसी आंदोलन का आरंभ नहीं हो सका। और प्रारंभ में श्रमिकों के सवाल पर राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा का रूप काफी उदासीन था, क्योंकि अभी राष्ट्रवादी आंदोलन शेष अवस्था में था और जिसे प्रारंभ में कमजोर करना या वर्ग विभाजित करना सही नहीं था। और नई सदी के आरंभ होते ही मजदूर वर्ग के विकास के साथ राष्ट्रवादी बुद्धिजीवियों में एक नई प्रवृत्ति का आविर्भाव भी हुआ और इन बुद्धिजीवियों ने कमजोर वर्गों और मजदूर वर्ग के हितों की शक्तिशाली पूंजीपतियों से रक्षा के लिए कानून बनाने की जरूरत पर बल दिया और अपने अधिकारों की रक्षा के लिए इन वर्गों को संगठित होने के लिए प्रेरित किया। और स्वदेशी आंदोलन के समय इनके आंदोलनों में वृद्धि हुई और जिसमें कई राष्ट्रवादी नेताओं ने सहयोग दिया। और इस समय की एक प्रमुख विशेषता यह भी रही कि आंदोलनकारी अपने आर्थिक मुद्दों के साथ साथ व्यापक राजनीतिक मांगों को भी उठाया। और आप देखेंगे इस तरह आगे के आंदोलनों ने भी इस वर्ग में व्यापक सहयोग भी दिया। और प्रथम विश्व युद्ध के बाद देश में राष्ट्रीय आंदोलन फिर शुरू होता है और जिसमें पुनः मजदूर वर्ग ने साथ दिया। और इसी समय 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस एटक की स्थापना हुई और पंजाब के गरम दल के नेता लाला लाजपत राय इसके पहले अध्यक्ष बनते हैं। एटक ने मजदूरों को संगठित होने का आह्वान किया और राष्ट्रीय आंदोलन में अपनी अपनी भागीदारी पर जोर दिया। और प्रतिक्रिया स्वरूप उस समय के सभी बड़े आंदोलनों में श्रमिकों ने व्यापक भागीदारी दिखाई। और 1930 के दशक के उत्तरार्ध में वामपंथी वैचारिक प्रवृत्ति मजबूत हुई और राष्ट्रीय आंदोलन पर इसने अपना प्रभाव डालना शुरू किया। वामपंथ का यह प्रभाव मजदूर वर्ग पर भी पड़ा और कम्युनिस्टों और क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों के प्रभाव से इस समय मजदूरों ने कई बड़े हड़तालों का आयोजन भी किया। मजदूर वर्ग की बढ़ती उग्रता और राजनीति में उनकी सक्रियता से भयभीत होकर खासतौर से राष्ट्रवादियों और वामपंथियों के बीच बढ़ती हुई निकटता से भयभीत सरकार ने मजदूरों के आंदोलन पर किनके? मजदूरों के आंदोलन पर आप देखेंगे कि दो तरफा आक्रमण करना शुरू किया। एक उसमें इसमें दमनकारी कानून बनाए, जैसे पब्लिक सेफ्टी एक्ट हो गया, ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट हो गया। मजदूर आंदोलन में सक्रिय कई नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया और इन पर आप देखेंगे मेरठ षड्यंत्र केस के अंतर्गत केस दर्ज किया गया। और दूसरी ओर आप देखेंगे कुछ रियायतें देकर सरकार ने आंदोलनकारियों को तोड़ने का कार्य भी किया। और आप देखिए कोई भी सरकार हो, जब आंदोलन चलता है तो कुछ का दमन करके जबरदस्ती आप देखिए उन्हें जेल में ठूंस कर रोका जाता है, कुछ लालच देकर रोका जाता है। सरकार के इन प्रयासों का प्रभाव भी हुआ और जिससे आंदोलन कमजोर हुआ। दूसरी ओर इस समय कम्युनिस्टों का भी आंदोलन के प्रति रुख में परिवर्तन आया और इस तरह 1930 और 1936 के बीच मजदूर वर्ग का आंदोलन ढलान पर था और सविनय अवज्ञा आंदोलन के में इस वर्ग ने अपनी रुचि नहीं दिखाई। और 1937 से 39 के दौरान जब राज्यों में लोकप्रिय मंत्रिमंडलों का गठन हुआ तो और प्रांतों को स्वायत्तता हासिल हुई, तब पुनः मजदूर वर्ग की गतिविधियों में तेजी आई और इस समय तक साम्यवादियों ने पुनः अपनी गतिविधियां प्रारंभ की और मजदूर वर्ग के बीच अपना जगह बनाया न शुरू किया। इस दौरान ट्रेड यूनियन आंदोलन को भी प्रोत्साहन मिला और प्रांतीय सरकारों के अंतर्गत मिली नागरिक स्वतंत्रता और मजदूर समर्थक दृष्टिकोण इसका मुख्य कारण था। और द्वितीय विश्व युद्ध के समय आप देखेंगे 2 अक्टूबर 1939 को समूचे विश्व में युद्ध के विरोध में हड़ताल का आयोजन हुआ और जिसमें भारतीय मजदूरों ने भागीदारी की। और द्वितीय विश्व युद्ध के समय 1941 में जर्मनी का सोवियत संघ पर आक्रमण के बाद साम्यवादियों ने यह तर्क दिया कि मजदूर वर्ग का अब यह दायित्व हो गया है कि वह फांसीवाद को हटाने के लिए मित्र राष्ट्रों का युद्ध में सहयोग करे। और नीति में इस परिवर्तन के कारण 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में मजदूरों की भागीदारी प्रभावित हुई, लेकिन पूरी तरह नहीं। और इस आंदोलन में गांधी जी और अन्य नेताओं की गिरफ्तारी के बाद मजदूरों ने जगह जगह आंदोलन किया। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आप देखें मजदूर वर्ग की गतिविधियों में पुनः तेजी आई और इस समय बंबई, कलकत्ता की बंदरगाहों के मजदूरों ने जहाजों में माल लादने से मना कर दिया, क्योंकि इससे दक्षिण पूर्व एशिया के राष्ट्रीय मुक्ति संग्राम का दमन होता है। और 1946 में नौसैनिक विद्रोह के समय बंबई के मजदूरों ने एकजुटता दिखाने के लिए विद्रोह किया और उपनिवेशिक शासन के अंतिम वर्षों में इस आंदोलन में व्यापक वृद्धि हुई और युद्ध जनित कठिनाइयों ने मजदूर वर्ग की सहन शक्ति को झकझोर भी दिया। अब बात करते हैं भारतीय स्वतंत्रता स्वाधीनता संघर्ष में उदारवादी अंग्रेजों की भूमिका क्या रही है। तो आप देखेंगे ब्रिटेन और भारत का एक दूसरे पर प्रभाव पड़ना बहुत दिलचस्प विषय है। और आप देखेंगे कि स्वाभाविक सी बात है कि आप कहीं रह रहे हैं तो आपका प्रभाव उन पर भी पड़ेगा, उनका प्रभाव आप पर भी पड़ेगा, ये स्वाभाविक सी बात रहती है। भारतीय स्वाधीनता के संघर्ष में उदारवादी अंग्रेज राजनीतिज्ञों के योगदान का मूल्यांकन करना भी जरूरी होता है। इन राजनीतिज्ञों में कुछ प्रमुख नाम थे। ए.ओ. ह्यूम, आप देखते हैं कांग्रेस के संस्थापक माने जाते हैं, W.S. Blunt, Henry Cotton, Henry Yule, Charles Wedderburn, H M Hyndman, John Bright और आप देखेंगे S H G Laski, C F Andrews आदि। भारतीय विद्वानों ने भारतीय राजनीतिज्ञ जैसे गोखले, बाल गंगाधर तिलक, गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी आदि भी जीवनियां लिखी। आदि की जीवनियां इन्हें अंग्रेजों ने लिखी, याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन किसी भी लेखक ने उदारवादी अंग्रेजों की जीवनियां लिखने की कोशिश नहीं की। अगर राष्ट्रीय संघर्ष में के इस महत्वपूर्ण पक्ष की उपेक्षा की जाती है तो भारतीय स्वाधीनता संग्राम के इतिहास का अध्ययन सही परिप्रेक्ष्य में नहीं किया जा सकता है और इसलिए उचित ही होता है कि इन उदारवादी अंग्रेजों द्वारा भारत के प्रति सेवाओं का समुचित मूल्यांकन किया जाए और इस देश की स्वाधीनता के सबसे अधिक हामी भी जैसे Henry Cotton, W H Blunt, Shrimati Annie Besant, Charles Waddell Bharat के लिए स्वाधीनता या होम रूल की बात ही सोचते थे और उनसे यह आशा नहीं की जा सकती थी कि वे भारत की पूर्ण स्वाधीनता के लिए आंदोलन करेंगे। ऐसी स्थिति में जबकि स्वयं हमारे नेता स्वदेश के लिए केवल स्वशासन की इच्छा कर रहे थे। और आप देखें पूरी 17वीं शताब्दी में अनेक संभ्रांत अंग्रेजों ने इंग्लैंड में व्याप्त लोकतांत्रिक भावना से प्रेरित होकर साहसपूर्वक भारत का पक्ष भी लिया। और आप देखेंगे उन्होंने जिस ओजस्वी ढंग से भारतीयों के लिए न्याय और उचित की वकालत की और भारतीयों की शिकायत की ओर ध्यान आकर्षित किया, उसका भारतीय जनता पर गहरा असर भी पड़ा। एडमंड बर्क के बाद इंग्लैंड में भारत के लाखों मूक लोगों के पक्ष में तब तक बोलने वाला कोई ना था जब तक जॉन ब्राइट ने भारतीय जनता के प्रति लगातार अन्याय के विरुद्ध आवाज नहीं उठाई। उन्होंने भारतीयों की दारुण गरीबी की चर्चा, अनुचित टैक्सों की ओर ध्यान खींचा और कहा कि भारतीयों को विश्वस्त और जिम्मेदारी के पदों पर नियुक्त करने के प्रति सरकार नितांत लापरवाह है और भारत के प्रति उनकी सहानुभूति सच्ची और गहरी थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से दो वर्ष पूर्व की ही उन्होंने एक योजना बनाई थी और ब्रिटेन के संसद सदस्यों की एक अनौपचारिक भारतीय समिति का गठन किया जाए। यानी कि ये भी चाह रहे थे कि आप देखिए कि भारतीयों को कुछ तो मिले, भारतीयों को, इनके साथ अन्याय तो ना हो। जॉन ब्राइट के बाद हेनरी फॉसेट को इंग्लैंड में भारत का एक महान और सच्चा मित्र माना जाता है। 1865 में संसद सदस्य होने के बाद उन्होंने अपना ध्यान पूरी तरह भारतीय जनता के कल्याण की ओर दिया और वे भारतीय मामलों में इतने आकंठ थे, निमग्न रहते थे कि उन्हें लोग भारत के सदस्य कहकर पुकारने लगे थे। और फॉसेट की सदा ही यह धारणा थी कि भारत के निवासियों को अपने देश का शासन चलाने में समुचित स्थान दिया जाना चाहिए और जो लोग उनमें से योग्यता रखते हों उन्हें सरकारी सेवाओं में सम्मान के पद मिलने चाहिए भारतीयों को। उन्होंने 1868 में कॉमन्स सभा में एक प्रस्ताव भी रखा था, सिविल सर्विस परीक्षा भारत और लंदन में एक साथ होनी चाहिए। कई साल बाद कई साल बाद हर्बर्ट पाल को ऐसे ही एक प्रस्ताव को स्वीकृत कराने में सफलता भी मिली थी। फॉसेट ने भारत के पक्ष में अपनी बात अकेले होते हुए भी हमेशा इतनी दृढ़ता से, न्याय प्रियता से और आप देखेंगे तथ्यात्मकता के साथ रखी कि उनके आलोचकों को भी उनकी सराहना करनी पड़ी। 1872 में क्या होता है कि कलकत्ता में एक विशाल सार्वजनिक सभा हुई जिसमें उनके प्रति भारत की गहरी कृतज्ञता व्यक्त की गई। चार्ल्स वेडला, ये आप देखेंगे कि का नाम भी भारत के प्रति सेवाओं के संदर्भ में आरंभिक प्रवृत्तकों में लिया जाता है चाहिए, और जिन्होंने इल्बर्ट बिल का समर्थन किया था और जीवन पर्यंत भारत की हिमायत भी की थी। वे 1866 में संसदीय सुधार लीग के सदस्य बने और 1880 में संसद के लिए चुने गए। वे कांग्रेस के प्रति बहुत सहानुभूति रखते थे और भारत में धारा सभा में सुधार के लिए एक विधेयक का प्रारूप तैयार किया था उन्होंने। 1890 में भारत आए। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में भाग भी लिया और संभवतः बेडेला की पहल का परिणाम था कि भारत मंत्री लॉर्ड क्रॉस ने संसद में एक सरकारी विधेयक रखा था जो अंततः आप देखेंगे 1892 में भारतीय काउंसिल कानून के रूप में पारित हुआ था। जनवरी 1891 में ब्रेडला की मृत्यु ने से भारत को अपार क्षति हुई, क्योंकि अपने जीवन के अंतिम 3 वर्षों में वे ब्रिटिश संसद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रवक्ता के रूप में सक्रिय रहे थे। और भारतीय स्वाधीनता संग्राम में श्रीमती एनी बेसेंट के योगदान की विशेष चर्चा करना उचित है। और आपको बता दूं कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी श्रीमती एनी बेसेंट, तो ये भी याद रखिएगा। वे एक साधारण अंग्रेज महिला थी जिन्होंने अपने जीवन की विभिन्न मंजिलों से गुजरने और तरह तरह के अत्याचारों को सहन करने के बाद अंत में भारत को अपना घर और अपने जीवन की विशेष रुचि का ध्येय बनाया। वे भारतीय राजनीति में एक जीवंत शक्ति थी और राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टियों से भारतीय राष्ट्रीय पुनरुत्थान के लिए उन्होंने बहुमूल्य योगदान दिया। उन्होंने होम रूल, गृह स्वराज के विचार को भारत के बड़े हिस्से में लोकप्रिय बनाने के लिए बड़े उत्साह और स्फूर्ति के साथ प्रयास किया। और वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली ऐसी अध्यक्ष थी जिन्होंने अपने कार्यों द्वारा यह सिद्ध कर दिखाया था कि अध्यक्षता 2 दिन का तमाशा या कुतुक नहीं है। उन्होंने प्राचीन भारतीय संस्कृति की उत्साहपूर्वक हिमायत करके भारतीय राष्ट्रीयता के विकास में महत्वपूर्ण योगदान भी किया था एनी बेसेंट ने। Allan Octavian Hume, A.O. Hume का योगदान इतना सुविदित है कि उनकी विस्तार से चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। सिविल सर्विस से अवकाश प्राप्त करने के बाद उन्होंने लेफ्टिनेंट और गवर्नर पद को लेना अस्वीकार कर दिया और अपना समय और शक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में लगाई और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक भी माने जाते हैं। ठीक है, ह्यूम ने बड़े उत्साह और लगन के साथ जीवन पर्यंत उस महान संगठन को सजीव बनाए रखने के लिए प्रयास भी किए और जिसकी नींव उन्होंने डाली थी। उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय के स्नातकों को पेड़ा पद में 1 मार्च 1983 को भेजा था, जिसमें उन्होंने स्नातकों का आह्वान किया था कि वे आगे आएं और अपने आप को देश सेवा के लिए समर्पित करें। और उन्होंने स्नातकों को याद दिलाया था कि चाहे व्यक्ति हो या राष्ट्र, स्वाधीनता और सुख का स्पष्ट दिशा निर्देश करने वाला तत्व होते हैं और आत्मत्याग, स्वार्थहीनता। जब सरकार ने उनकी मैत्री भाव में रखी गई मांगों को की ओर ध्यान नहीं दिया तो आंदोलन को कुचलने के लिए कदम उठाए तो उन्हें बहुत निराशा भी हुई। और यह मुख्यतः उनके प्रयासों का ही फल था कि सरकार की समस्त दमनकारी कार्रवाई के बावजूद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने आरंभिक काल में जीवित बची रह सकी। और सर विलियम वेडरबर्न ये कांग्रेस संगठन को मजबूत बनाने में महान कार्य ह्यूम के सहयोगी थे। अक्सर इंग्लैंड में कांग्रेस संबंधी प्रचार करने के लिए ह्यूम और वेडरबर्न को अपनी जेब से खर्च करना पड़ता था और वेडरबर्न ने ही कांग्रेस के अन्य समर्थकों की सहायता से कॉमन सभा में यह प्रस्तावित कराया कि सिविल सर्विस परीक्षा इंग्लैंड और भारत में एक साथ हो। और इससे वेडरबर्न उत्साहित हुए और उन्होंने कॉमन सभा के कुछ प्रमुख स्वतंत्र सदस्यों को एक भोज पर बुलाया और जिससे उनके साथ एक भारतीय संसदीय समिति के गठन के बारे में विचार विमर्श किया जा सके। और इस समिति का गठन का उद्देश्य भारतीय मामलों में दिलचस्पी लेने वालों को एकजुट करना और सुनिर्दिष्ट दिशा की ओर प्रेरित करना था। वे 1887 में और 1910 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी चुने जाते हैं। उन्होंने अपने मित्रों की सलाह दी कि वे संघर्ष में से विचलित ना हो और एकजुट होकर इंग्लैंड में मंत्रिमंडल के बदलने की प्रतीक्षा करें जिसमें विलंब नहीं है। और 1873 में कॉमन सभा में फिर आने के बाद 7 वर्षों तक वे ब्रिटिश संसद में कांग्रेस के प्रवक्ता रहे। शायद ही कोई ऐसा महत्वपूर्ण भारतीय मसला रहा हो जिस पर उन्होंने कुछ ना कहा हो। और संसद में उनके प्रयासों की सफलतापूर्वक उत्साहवर्धक नहीं थी और वेडरबर्न हताश नहीं हुए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1908 में रास बिहारी बोस की अध्यक्षता में हुए अधिवेशन में ह्यूम और वेडरबर्न के प्रति बड़ी सराहना भी व्यक्त की थी। और सर हेनरी कॉटन और विलियम डिग्बी भी भारतीय पक्ष के उत्साही समर्थक थे। सर हेनरी कॉटन ने 1885 में जब वे सिविल सर्विस में थे तो अपनी पुस्तक न्यू इंडिया अथवा इंडिया इन ट्रांजिशन, नया भारत, भारत संक्रमण के पथ पर लिखी थी। और इस पुस्तक में उन्होंने नीति में परिवर्तन की जरूरत पर जोर भी दिया था। अंग्रेजों से कहा कि वे प्रशासन के अलावा भी उच्चतर कार्यों का श्री गणेश करने के लिए अपने को तैयार करें। और सर हेनरी कॉटन भारतीय संसदीय समिति के भी अध्यक्ष थे और इस समिति में लगभग आप देखेंगे 200 संसद सदस्य थे। असम और पूर्वी बंगाल के नए बनाए गए प्रांत के lieutenant governor sir Bampfylde Fuller का त्यागपत्र बहुत कुछ सर हेनरी कॉटन द्वारा चलाए गए आंदोलन का परिणाम था। वंदे मातरम के गायन से गायन से संबद्ध विवाद में भी उन्होंने सक्रिय भाग लिया। डेली न्यूज पत्र में इस गीत का अंग्रेजी अनुवाद प्रकाशित कराते हुए यह सिद्ध किया गया कि इसमें कोई राजदोहात्मक बात नहीं है। और सर रैमजी मैकडोनाल्ड द्वारा भारत के अल्पसंख्यकों की तुष्टि के लिए पृथक निर्वाचक मंडल, कौन सा पृथक निर्वाचक मंडल, आप देखते हैं कि बांटो राज करो की नीति यहाँ भी चल रही थी। तो आप देखें रखने की स्वीकृति देने का कॉटन ने सख्त विरोध भी किया था। उन्होंने इसे धोखाधड़ी और फूट डालो और राज करो की नीति बताया था। विलियम डिग्बी एक पत्रकार थे और दी मद्रास टाइम्स के संपादक थे, इंडिया के भी संपादक रहे हैं वे। और वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रबल समर्थक थे और ब्रिटिश मतदाताओं को भारत की आर्थिक और प्रशासनिक और निजी क्षेत्रों की कठिनाई से अवगत कराते थे। उनकी पुस्तक प्रॉस्पेरस ब्रिटिश इंडिया रिविलेशन समृद्ध ब्रिटिश भारत खुलासा में यह सिद्ध करने का प्रयत्न किया कि भारत विदेशी आधिपत्य में है और उनका धन हर साल देश से बाहर जाता रहता है और यह घोर अन्याय है। रेवरेंड चार्ल्स फियर एंड्रयूज, ये आप देखिए गांधी जी के एक महान मित्र थे। उन्होंने अपना जीवन कांग्रेस की सेवा में ही अर्पित किया और वे शायद पहले ब्रिटिश नागरिक थे जिन्होंने दुखद जलियांवाला बाग कांड के लिए ब्रिटिश सरकार को दोषी ठहराया और ओ डायर के कारनामों को जानबूझकर किया गया जघन्य हत्याकांड बताया था। वे भारतीय स्वाधीनता संग्राम के बारे में समय समय पर Manchester Guardian, the Hindu, Modern Review, the Natal Observer और the Toronto star में लेख लिखते रहते थे। लेकिन उन्होंने खिलाफत आंदोलन में इस आधार पर भाग लेने से इनकार कर दिया था कि ऐसा करना ऑटोमन साम्राज्य का समर्थन करना होगा। किसी भी प्रकार की साम्राज्य को सहमति देना भारत की आज़ादी की मांग की जड़ें काटने के समान है। क्योंकि आप सोचिए कि खिलाफत आंदोलन से हमारा कुछ लेना देना नहीं था भारत का, ठीक है। वो तो आप देखिए कि भारतीय मुस्लिमों की भावनाएं जुड़ी हुई थी, बस इतना था। HM Hyndman justice पत्रिका के संपादक थे और भारतीय विषयों में सक्रिय दिलचस्पी भी लेते थे। वे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समर्थक भी थे। उनकी कलम में बहुत आकर्षण और ताकत थी। उन्होंने भारत के बारे में बहुत कुछ लिखा और सामान्य लोगों के प्रति प्यार और दलितों के प्रति सहानुभूति उनके जीवन के आदर्श वाक्य थे। उन्होंने Modern Pirates and their Victims, आधुनिक डकैत और उनके शिकार शीर्षक से लेख लिखे, जिसमें भारत में दमन की नीति के लिए ब्रिटिश सरकार की आलोचना की। उन्होंने आरोप लगाया कि शिमला शिष्टमंडल की सरकारी जोड़ तोड़ का परिणाम था। उन्होंने 1919 के जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए भी ब्रिटिश सरकार की आलोचना की थी। और आप देखेंगे कि जोशुआ वेजवुड ए लेबर दल के संसद सदस्य थे और उन्होंने रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा भारत में पृथक निर्वाचन मंडल के निर्णय का भी विरोध किया था। 1921 से 1926 तक होने वाले हिंदू मुस्लिम दंगों के बारे में जिनमें काफी खून खराबा हुआ, कर्नल वेजवुड ने कहा कि अकल की डाढ़ तोड़ देने के समान थे। और साइमन कमीशन के बारे में उन्होंने लाला लाजपत राय को लिखते हुए उसे घात और मूर्खतापूर्वक सरकारी नीति बनाया था और उन्होंने आशा व्यक्त की थी कि कमीशन का बहिष्कार किया जाए और ऐसा होने पर खुशी भी उन्होंने जाहिर की थी। और उन्होंने कहा था गवाहों के कटघरे में खड़े होने और ऐसे महत्वहीन लोगों द्वारा जिरह का जवाब देने की कोई जरूरत नहीं है जिन्होंने अपनी आपकी भावनाओं और विचारों में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई है। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के सबसे ज्यादा उत्साहजनक समर्थन लेबर दल से मिला है। और महान चिंतक और दार्शनिक हेरोल्ड लास्की भारत के बड़े मित्र थे और वे लेबर दल की कार्यकारिणी समिति के सदस्य और अध्यक्ष भी थे। उन्होंने कई पुस्तकें लिखी। उन्होंने साइमन कमीशन रिपोर्ट की इसलिए आलोचना की थी, इसमें यह व्यवस्था शामिल नहीं थी कि भारत स्थायी आधार पर राष्ट्रमंडल के अंतर्गत स्वशासित इकाई रहे। लास्की ने मांग की कि भारत को एक निश्चित तिथि पर विश्व युद्ध की समाप्ति के 3 वर्ष बाद डोमिनियन का दर्जा दिया जाए और कहा इस अंतराल में भारतीय लोग अपना संविधान आप तैयार कर लेंगे अपने आप। उन्होंने विश्वास था कि जिन्ना और उसके मित्र कांग्रेस से समझौता कर लेंगे और वे कांग्रेस के उद्देश्यों के प्रति हमेशा सहानुभूति का रोक रखते थे। और जब 1939 में गोलमेज सम्मेलन असफल हो गया, माफ करिए 1931-32 की बात हो रही है, ठीक, तो उन्होंने इसके लिए सांप्रदायिक विचारों वाले मुसलमानों को दोषी बताया। उन्होंने धर्म को एक सामाजिक बीमारी का रैमजे मैकडोनाल्ड पर आरोप लगाया कि उन्होंने उनकी कमजोरी, मिथ्याभिमान और अनिश्चित की प्रवृत्ति के कारण समझौता नहीं हो सका। और HN Brailsford labour पत्रकार और संसद सदस्य थे। वे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के एक महत्वपूर्ण समर्थक थे। वे अक्सर भारतीय विषयों पर लिखा करते थे और बंगभंग की निंदा करते हुए उन्होंने एक निरंकुश और भद्दी कार्रवाई कहा था। वे पाकिस्तान बनाए जाने के खिलाफ भी थे क्योंकि उनके कथानुसार यह सभ्यता के विरुद्ध अन्यायपूर्ण अपराधी जैसी कार्रवाई थी। 1936 में उन्होंने मत व्यक्त किया था, सभी अधिकार कांग्रेस को दे दिए जाने चाहिए और वृद्धावस्था की ओर बढ़ते हुए महत्वाकांक्षी जिन्ना को संविधान सभा की अध्यक्षता देकर मुसलमानों का समर्थन प्राप्त कर लेगी। उनकी दृष्टि में पाकिस्तान का निर्माण एक प्रतिक्रियावादी कदम है जो हमें धर्म पर आधारित राज्य की किसी मध्ययुगीन धारणा की ओर ले जाने वाला है। और जिन अन्य लोगों ने भारतीय आकांक्षाओं की पूर्ति में योगदान दिया उनमें Fenner Brockway, John Beckett, Sir Henry Pollock, Reginald Sorensen, Kumari Madeline Slade का नाम लिया जाता है, जिन्हें हम मीराबेन के नाम से भी आप लोग जानते हैं। तो ये उदारवादी जो अंग्रेज थे उनका भी योगदान रहा है स्वतंत्रता में।
अब हम लोग भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं का योगदान क्या रहा है उन्हें भी हम लोग देख लेते हैं। और जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि महिलाएं भी पुरुषों से पीछे नहीं रहीं। 15 अगस्त 1947 को भारत अंग्रेजों की गुलामी की बेड़ियों को तोड़ने में सफल हुआ और अगस्त माह का यह दिन सभी भारतवासियों के लिए गर्व का दिन था। और आज़ादी के युद्ध में स्त्री, पुरुष, युवा, बुजुर्ग सभी लोगों ने आप देखिए भाग लिया। और आप देखिए हर धर्म के लोगों ने, हर जाति के लोगों ने, हर समुदाय के लोगों ने इसमें भाग लिया और निस्वार्थ भाव से कूद पड़े थे इस आंदोलन में। आज़ादी के युद्ध में महिलाओं का महत्वपूर्ण योगदान रहा है और अंग्रेजों के विरुद्ध पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर देश की बेटियों ने अपना कर्तव्य निभाया। उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध कदम उठाए, वीरता और साहस और आप देखेंगे नेतृत्व की क्षमता का अभूतपूर्ण परिचय दिया। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय महिलाओं ने सामाजिक बदलाव के लिए विद्रोही गतिविधियों में सक्रिय रूप से भाग लिया। महिलाओं की भागीदारी केवल सत्याग्रह तक ही सीमित नहीं थी। 19वीं शताब्दी के अंत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ महिलाओं की घनिष्ठता बढ़ी और भारत की राष्ट्रीय गतिविधियों में उनका योगदान प्रारंभ हुआ। और वैसे भी आप देखिए जो पुरुष जेल जाता होगा, जो आंदोलन पर जाता होगा, उसके घर में आप देखिए उसकी पत्नी माँ के रूप या माँ होती होगी और आप देखते होंगे घर को संभालती होगी, तो उनका भी योगदान समझा जाएगा। 1890 में भारतीय महिला उपन्यासकार स्वर्ण कुमारी घोषाल और ब्रिटिश साम्राज्य की पहली महिला स्नातक कादम्बरी गांगुली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की मीटिंग में प्रतिनिधि के तौर पर शामिल हुई। और 1905 के बंग भंग आंदोलन में पहली बार महिलाओं ने खुलकर सार्वजनिक रूप से भाग लिया था इसमें। और स्वामी सिद्धानंद की पुत्री वेद कुमारी और आज्ञावती ने इस आंदोलन के दौरान महिलाओं को संगठित किया और विदेशी कपड़ों की होली जलाई। और 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पर महात्मा गांधी ने अहिंसा नीति अपनाने का नारा दिया। और सत्याग्रह आंदोलन के लिए उनके एक आवाज पर महिलाएं उनके सभी कार्यक्रम में शामिल होने लगी थी। और कुछ महिलाएं जिन्होंने स्वदेशी आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई, सरोजिनी नायडू हो गई, उर्मिला देवी हो गई, दुर्गाबाई हो गई देशमुख, दुर्गाबाई देशमुख, एस अम्बुजामल और बसंती देवी, कृष्णाबाई राम। ये आप देखिए कि अगर आप लोग क्वेश्चन लिख रहे होंगे मुख्य परीक्षा में तो ये नाम आप लोग वहां दे दीजिएगा। पढ़े लिखे उदारवादी परिवारों की महिलाएं और ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं ने भी महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन में सक्रिय रूप से हिस्सा लिया। और राजकुमारी अमृत कौर और सुचेता कृपलानी, सरला देवी चौधरानी, मधु लक्ष्मी रेड्डी, सुशीला नायर, अरुणा आसफ अली कुछ महिलाएं स्वतंत्रता सेनानियों में से हैं और जिन्होंने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था।
कस्तूरबा गांधी और कमला नेहरू ने राष्ट्रीय आंदोलन में हिस्सा लिया था। लाडो रानी जुत्सी और उनकी बेटियों ने लाहौर में आंदोलन का नेतृत्व किया था। नेहरू परिवार की बेटी विजय लक्ष्मी पंडित ने असहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया था और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी थी। उन्होंने विदेशों में भारत का प्रतिनिधित्व किया। वह 1936 में उत्तर प्रदेश असेंबली में चुनी गई थी। 1937 में वह भारत की पहली महिला कैबिनेट मंत्री बनी और अरुणा आसफ अली दिल्ली की पहली मेयर भी चुनी गई थी। सरोजिनी नायडू ने खिलाफ आंदोलन के लिए सक्रिय रूप से प्रचार भी किया था। फिर आप देखेंगे सत्यवती ने 1928 में साइमन कमीशन के दिल्ली आगमन पर काले झंडे से उसका विरोध भी किया था। किसने? सत्यवती ने। और सन 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ही अरुणा आसफ अली ने तेजी से उभरी और इस दौरान अकेली दिल्ली से 1600 महिलाओं ने गिरफ्तारी दी थी। आप देखिए कि पुलिस मतलब पुरुष ही जेल नहीं गए, महिलाओं की भी गिरफ्तारी हुई। गांधी इरविन समझौते के बाद जहां अन्य आंदोलनकारी नेता जेल से रिहा कर दिए गए थे, वहीं अरुणा आसफ अली को बहुत दबाव पर और बाद में छोड़ा गया था। और सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जब सभी बड़े नेता गिरफ्तार कर लिए गए थे तो कलकत्ता के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता एक महिला नलिनी सेनगुप्त ने की थी। और क्रांतिकारी आंदोलन में भी महिलाओं ने भागीदारी की। और आप देखेंगे सन 1912 से 14 में बिहार में जतरा भगत ने जनजातियों को लेकर ताना आंदोलन चलाया था और उनकी गिरफ्तारी के बाद उसी गांव की महिलाओं ने देवमनिया उराइन ने इस आंदोलन की बागडोर संभाली थी। आप सोचिए कि पुरुष कोई आंदोलन चला रहा है, उसमें आप सोचिए कि उसकी गिरफ्तारी हो जाती है तो उसका नेतृत्व महिलाएं करने लगती हैं। सन 1931 से 32 के कोल आंदोलन में भी आदिवासी महिलाओं ने सक्रिय भूमिका निभाई थी। और स्वाधीनता की लड़ाई में बिरसा मुंडा के सेनापति गया मुंडा की पत्नी मां की बच्चे को गोद में लेकर फरसा बलुआ से अंग्रेजों से अंत तक लड़ती रही थी। और सन 1930-32 में मणिपुर में अंग्रेजों के विरुद्ध सशक्त संघर्ष का नेतृत्व नागारानी गौडेनलिव ने किया था और इनसे भयभीत अंग्रेजों ने इनकी गिरफ्तारी पर पुरस्कार की घोषणा की और कर माफ करने के आश्वासन भी दिए थे। और सन 1930 में आप देखेंगे बंगाल में सूरसेन के नेतृत्व में हुए चटगांव विद्रोह में युवा महिलाओं ने पहली बार क्रांतिकारी आंदोलन में स्वयं भाग लिया था। और ये क्रांतिकारी महिलाएं क्रांतिकारियों को शरण देने, संदेश पहुंचाने, हथियारों की रक्षा करने के लिए से लेकर बंदूक चलाने तक में माहिर थीं। तो आप सोचिए उस समय महिलाएं कम नहीं थीं, तो आज के समय में आप कैसे कम कर सकते हैं उन्हें।
और इन्हीं में से एक प्रीतिलता वाडेदार ने एक यूरोपीय क्लब पर हमला किया और कैद से बचने के लिए आत्महत्या कर ली थी इन्होंने। कल्पना दत्त को सूरसेन के साथ ही गिरफ्तार कर 1933 में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी और 5 साल के लिए अंडमान की काल कोठरी में कैद भी कर दिया गया था इन्हें। दिसंबर 1931 में कुमिल्ला की दो स्कूली छात्राओं शांति घोष और सुनीति चौधरी ने जिला कलेक्टर को दिन दहाड़े गोली मार दी थी और काला पानी की सजा हुई थी इन्हें। तो वहीं आप देखेंगे 6 फरवरी 1932 को बीना दास ने कलकत्ता विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में उपाधि ग्रहण करने के समय गवर्नर पर बहुत नजदीक से गोली चलाकर अंग्रेजी हुकूमत को चुनौती दी थी। और सुहासिनी अली और रेणु सेन ने भी अपनी क्रांतिकारी गतिविधियों से 1930 से 34 के मध्य बंगाल में धूम मचा दी थी इन्होंने। और आप देखेंगे चंद्रशेखर आजाद के अनुरोध पर दी फिलोसफी ऑफ बम दस्तावेज तैयार करने वाली क्रांतिकारी भगवती चरण बोहरा की पत्नी दुर्गा भाभी नाम से मशहूर दुर्गा देवी बोहरा ने भगत सिंह को लाहौर जेल से छुड़ाने का प्रयास भी किया था। और सन 1928 में जब अंग्रेज अफसर सैंडर्स को मारने के बाद भगत सिंह और राजगुरु लाहौर से कलकत्ता के लिए निकले तो कोई उन्हें पहचान ना सके, इसलिए दुर्गा भाभी की सलाह पर एक सुनियोजित रणनीति के तहत भगत सिंह, उनके पति और दुर्गा भाभी और राजगुरु नौकर बनकर वहां से निकल लिए थे। और सन 1927 में आप देखें लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए लाहौर में बुलाई गई बैठक की अध्यक्षता दुर्गा भाभी ने ही की थी। और बैठक में अंग्रेज पुलिस अधीक्षक स्कॉट को मारने का जिम्मा भी वे खुद लेना चाहती थी, पर संगठन ने उन्हें यह जिम्मेदारी नहीं दी थी। और तत्कालीन बंबई के गवर्नर हेली को मारने की योजना में टेलर नामक एक अंग्रेज अफसर घायल हो गया था, जिस पर गोली दुर्गा भाभी ने ही चलाई थी। और इस केस में उनके विरुद्ध वारंट भी जारी हुआ था। 2 वर्ष से ज्यादा समय तक वो फरार भी रही थी। तो आप समझ सकते हैं कि देखिए क्रांतिकारी घटनाओं में भी महिलाएं पीछे नहीं रह रही हैं। और आप देखेंगे कि 12 सितंबर 1931 को दुर्गा भाभी लाहौर में गिरफ्तार कर ली गई थी। और क्रांतिकारी आंदोलन के दौरान सुशीला दीदी ने भी प्रमुख भूमिका निभाई। काकोरी कांड के कैदियों के मुकदमे की पैरवी के लिए 10 तोला सोना उठाकर दान में दिया था इन्होंने। और सन 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन में इंदुमती के छदम नाम से सुशीला देवी ने भाग लिया और गिरफ्तार हुई थी। और इसी प्रकार से हसरत मोहानी को जब जेल की सजा मिली तो उनके कुछ दोस्तों ने जेल की चक्की पीसने के बजाय उनसे माफी मांगकर छूटने की सलाह दी। और इसकी जानकारी जब बेगम हसरत मोहानी को हुई तो उन्होंने पति की जमकर हौसला अफजाई कर दोस्तों को नसीहत भी दी थी। आप सोचिए कि उस समय की महिलाएं भी, उनके अगर पति आप देखिए माफ़ी मांगने की बात करते थे तो वो उन्हें डांट देती थी, नसीहत तक दे देती थी। और वो कहती थी कि मतलब आप सोचिए कि माफ़ी नहीं मांगनी है, चाहे कुछ भी हो जाए।
मर्दाना वेश धारण कर उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में खुलकर भाग लिया और बाल गंगाधर तिलक के गरम दल में शामिल होने पर गिरफ्तार कर जेल भेज दी गई थी, जहां उन्होंने चक्की भी पीसा। और यही नहीं, महिला मताधिकार को लेकर 1917 में सरोजिनी नायडू के नेतृत्व में वायसराय से मिलने गए प्रतिनिधिमंडल में भी वह शामिल थी। और सन 1925 में कानपुर में हुए कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता भारत के कोकिला के नाम से मशहूर सरोजिनी नायडू को कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनने का गौरव प्राप्त हुआ था। प्रथम भारतीय महिला। और वैसे आप देखें कांग्रेस की प्रथम महिला की अगर बात करें तो एनी बेसेंट थी अध्यक्ष। ठीक है। सरोजिनी नायडू ने भारतीय स्वतंत्रता स्वाधीनता आंदोलन के इतिहास में कई पृष्ठ जुड़े। कमला देवी चट्टोपाध्याय ने 1921 में असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया था। इन्होंने बर्लिन में अंतर्राष्ट्रीय महिला सम्मेलन में भाग का भारत का प्रतिनिधित्व कर तिरंगा झंडा फहराया था। और सन 1921 के दौर में अली बंधुओं की मां बाई अमन ने भी लाहौर से निकल तमाम महत्वपूर्ण नगरों का दौरा किया और जगह जगह हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश भी फैलाया था। सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भी महिलाओं ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। अरुणा आसफ अली और सुचेता कृपलानी ने अन्य आंदोलनकारियों के साथ भूमिगत होकर आंदोलन को भी आगे बढ़ाया था। और आप देखेंगे कि उषा मेहता ने इस दौर में भूमिगत रहकर कांग्रेस रेडियो से प्रसारण भी किया था। अरुणा आसफ अली को तो 1942 में उनकी सक्रिय भूमिका के कारण दैनिक ट्रिब्यून ने 1942 की रानी झांसी नाम दिया था इन्हें। और अरुणा आसफ अली नमक कानून तोड़ो आंदोलन के दौरान भी जेल गई थी। और इसी आंदोलन के दौरान तमलुक की 73 वर्षीय किसान विधवा मातंगिनी हाजरा ने गोली लग जाने के बावजूद राष्ट्रीय ध्वज को अंत तक ऊंचा उठाए रखा था। तो आप सोचिए कि गोली लगने के बाद भी नीचे ध्वज को नहीं झुकने दिया जा रहा है। ये थी राष्ट्रभक्ति। इंदिरा गांधी ने 6 अप्रैल 1930 को बच्चों की को लेकर वानर सेना का गठन किया था। और आप जो वानर सेना, आप देखिए इंदिरा गांधी की बात हो रही है, जो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की पहली प्रधानमंत्री, महिला प्रधानमंत्री थी। आप देखिए लोग कहते हैं वो कमजोर थी, और आप देखिए पाकिस्तान ने उनसे टक्कर ली थी, उन्होंने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे। बैंकों का राष्ट्रीयकरण देखिए, कई काम किए। और जिसने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अपना अद्भुत योगदान दिया। और यह सेना स्वतंत्रता सेनानियों को सूचना देने और सूचना लेने का कार्य करती थी, हर प्रकार को उनकी मदद भी करती थी। विजय लक्ष्मी पंडित भी गांधी जी से प्रभावित होकर जंग आज़ादी में कूद पड़ी थी। वह हर आंदोलन में आगे रहती थी, जेल जाती थी, रिहा होती थी और फिर आंदोलन में जुट जाती थी। सन 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ के दौर सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में विजयलक्ष्मी पंडित ने भारत का प्रतिनिधित्व भी किया था। और सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद सरकार में महिला विभाग की मंत्री और आज़ाद हिंद फौज की रानी झांसी रेजिमेंट की कमांडिंग ऑफिसर नहीं कैप्टन लक्ष्मी सहगल ने आज़ादी में प्रमुख भूमिका निभाई थी। और सुभाष चंद्र बोस के आह्वान पर उन्होंने सरकारी डॉक्टर की नौकरी छोड़ दी थी। कैप्टन सहगल के साथ आज़ाद हिंद फौज की रानी झांसी रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट रही लेफ्टिनेंट मानवती आर्या ने भी सक्रिय भूमिका निभाई। युद्ध क्षेत्र में नेताजी की आईएनए कई कारणों से ज़्यादा गहरी छाप न छोड़ पाई तो, लेकिन इन महिलाओं की वीरता की कहानी ने भारत की दूसरी महिलाओं पर जबरदस्त मनोवैज्ञानिक असर छोड़ा। यहाँ यूएन के बारे में बात हो रही है, आपको बता देता हूँ, संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है। किसकी? संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहा है। और इसके बारे में एक सामान्य जानकारी रखिएगा। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका यूएसए में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इनसे भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की गूंज भारत के बाहर भी सुनाई दी और विदेशों में भी रह रही तमाम महिलाओं ने भारतीय संस्कृति से प्रभावित होकर भारत और अन्य देशों में स्वतंत्रता आंदोलन की अलख जगाई। और लंदन में जन्मी एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ पत्रों का संपादन करते हुए आयरलैंड के स्वराज लीग की तर्ज पर सितंबर 1916 में भारतीय स्वराज लीग यानी कि होम रूल लीग की स्थापना की थी और जिसका उद्देश्य स्वशासन स्थापित करना था। एनी बेसेंट को कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष होने का भी गौरव प्राप्त है। और एनी बेसेंट ने 1898 में बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की नींव रखी थी और जिसे 1916 में महामना आप देखिए मदन मोहन मालवीय ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया। और भारतीय मूल की फ्रांसीसी नागरिक मैडम भीकाजी कामा ने लंदन, जर्मनी और अमेरिका का भ्रमण कर भारत की स्वतंत्रता के पक्ष में माहौल बनाया था। और उनका पेरिस से प्रकाशित वंदे मातरम पत्र प्रवासी भारतीयों में काफ़ी लोकप्रिय भी था। फिर आप देखेंगे सन 1919 में जर्मनी के स्टुटगार्ट में हुई अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट कांग्रेस में मैडम भीकाजी कामा ने प्रस्ताव रखा कि भारत में ब्रिटिश शासन जारी रहना मानवता के नाम पर कलंक है और एक महान देश भारत के हितों को इससे भारी क्षति पहुंच रही है। उन्होंने लोगों से भारत को दासता से मुक्ति दिलाने में सहयोग की अपील की और भारतवासियों का आह्वान भी किया, आगे बढ़ो, हम हिंदुस्तानी हैं और हिंदुस्तानी हिंदुस्तानियों का है। और यही नहीं, मैडम भीकाजी कामा ने इस कॉन्फ्रेंस में वंदे मातरम अंकित भारतीय ध्वज फहराकर अंग्रेजों को कड़ी चुनौती भी दी थी। और मैडम भीकाजी कामा लंदन में दादा भाई नौरोजी की प्राइवेट सेक्रेटरी भी रही हैं। और आयरलैंड की मूल निवासी और स्वामी विवेकानंद की शिष्या मार्गरेट नोबल यानी कि भगिनी निवेदिता ने भी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में तमाम मौकों पर अपनी सक्रियता दिखाई। और कलकत्ता में आप देखेंगे में कलकत्ता विश्वविद्यालय में 11 फरवरी 1905 को आयोजित दीक्षांत समारोह में वायसराय लॉर्ड कर्जन के भारतीय युवकों के प्रति अपमानजनक शब्दों का उपयोग करने पर निवेदिता ने खड़े होकर निर्भीकता के साथ प्रतिकार किया था। और इंग्लैंड के ब्रिटिश नौसेना के एडमिरल की पुत्री मेडेलिन ने भी गांधी जी से प्रभावित होकर भारत को एक तरह से आप देखिए भारत को अपनी कर्म भूमि बनाया था। और मीरा बहन के नाम से मशहूर मेडेलिन भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ आगा खां महल में कैद रही थी। मीरा बहन ने अमेरिका ब्रिटेन में भारत की स्वतंत्रता के पक्ष में माहौल बनाया था। और मीरा बहन के साथ ब्रिटिश महिला म्यूरियल लिस्टर भी गांधी जी से प्रभावित होकर भारत आई और अपने देश में इंग्लैंड में भारत की स्वतंत्रता के पक्ष में माहौल बनाने का प्रयास किया। द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस के दौरान गांधी जी इंग्लैंड में म्यूरियल लिस्टर के किंग्सवे हॉल में ही ठहरे थे। और इन वीरांगनाओं के अनन्य राष्ट्रप्रेम, अदम्य साहस, अटूट प्रतिबद्धता और उनमें से कईयों का गौरवमयी बलिदान भारतीय इतिहास की एक जीवंत दास्तान है। और आप लोगों को एक और बात बता दूं कि आप देखिए कि अंग्रेजों की, यानी कि अंग्रेज जो महिलाएं थीं वो भी भारतीयों के पक्ष में आप देखिए लड़ रही हैं, बात कर रही हैं, ये बड़ी बात है। अब हम लोग स्वाधीनता संग्राम में मुसलमानों का क्या योगदान रहा है इस पर भी बात कर लेते हैं। भारत के सभी धर्मों के नागरिकों ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जरिए स्वतंत्रता आंदोलन में अपना योगदान दिया और भारत कभी उस अर्थ में राष्ट्र नहीं रहा जिस अर्थ में इस शब्द का प्रयोग पश्चिम में किया जाता है। पश्चिमी राष्ट्रों का आधार है एक भाषा और एक संस्कृति। इसके विपरीत भारत कभी भी एक भाषा, धर्म या संस्कृति वाला देश नहीं रहा है। अभी भी आप लोग देखिएगा हमारे देश में कई भाषाएं बोली जाती हैं, सभी धर्मों के लोग आपसी में भाईचारा बनाकर रहते हैं। और आप देखिए यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन सभी धर्म आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। बहुत सारी जातियां, समुदाय देखने को मिल जाएंगे। धार्मिक, भाषाई, नस्लीय और सांस्कृतिक विविधताएं हमेशा से भारत की विशेषता रही हैं। जब हमने ब्रिटिश राज की अपरिमित शक्ति को चुनौती देने का निर्णय किया, तभी हमारे नेताओं को यह एहसास हो गया था कि देश के लोगों विशेषकर हिंदू और मुसलमानों में एकता कितनी महत्वपूर्ण है। और आप देखेंगे कि आम मुसलमानों ने कांग्रेस की स्थापना का उत्साहपूर्वक स्वागत किया। कांग्रेस के सभी आंदोलनों को अपना समर्थन भी दिया। कांग्रेस के निर्माण से लेकर भारत के स्वतंत्र होने तक मुसलमान कांग्रेस के साथ बने रहे। आप देखिए मुस्लिम लीग की भी स्थापना होती है, लेकिन कांग्रेस से ज़्यादा मुस्लिम उसमें नहीं कभी रहे मुस्लिम लीग में। और जब भी चुनाव हुआ तो आपने देखा है कि मुस्लिमों का पक्ष हमेशा कांग्रेस की तरफ रहा है, अधिकतर मुस्लिमों का। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का स्थापना का देश के मुसलमानों ने पूरे उत्साह से स्वागत किया। हमारे इतिहासविद हमेशा इस बात पर जोर देते रहे कि सर सैयद ने मुसलमानों को यह सलाह दी कि वे कांग्रेस की सदस्यता ना लें, और तथ्य यह है कि यह मुस्लिम श्रेष्ठी वर्ग के एक छोटे से हिस्से की राय थी। और आप देखते हैं कि धर्म हो या जाति हो, इस तरह की राय रखने वाले छोटे से लोग मिल ही जाते हैं, कम लोग। यह वह तबका था जिसने 1857 की स्वाधीनता संग्राम के बाद अंग्रेजों के साथ हाथों बहुत अत्याचार सहे थे और जो अंग्रेजों की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहता था। हिंदुओं में भी ऐसे तत्व थे, विशेषकर जमींदारों, राजाओं, महाराजाओं में। इसके अलावा सर सैयद का कांग्रेस के प्रति दृष्टिकोण शत्रुता का नहीं था। वह तो केवल यह चाहते थे कि मुसलमान आधुनिक शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन पर ज्यादा ध्यान दें। सर सैयद की भूमिका के बारे में बहुसंख्यक सांप्रदायिक तत्वों में कई तरह के भ्रम फैलाए हैं और सर सैयद ने हिंदू मुस्लिम एकता के लिए अथक प्रयास भी किए। उन्होंने हिंदुओं और मुसलमानों को भारत रूपी दुल्हन की दो आंखें निरूपित किया। और यह भी ध्यान रखना होगा कि सर सैयद आम जनता के नेता नहीं थे, वह तो केवल उत्तर भारत के मुस्लिम श्रेष्ठी वर्ग को सामाजिक एवं शैक्षणिक सुधारों के लिए प्रेरित करना चाहते थे। और पूरा मुस्लिम श्रेष्ठी वर्ग भी सर सैयद के साथ नहीं था। एक वर्ग के एक सदस्य और बम्बई हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश बदरुद्दीन तैयब जी ने बम्बई अधिवेशन के दौरान अपने 300 साथियों के साथ कांग्रेस की सदस्यता ली और वह बाद में कांग्रेस के अध्यक्ष भी चुने गए थे। वो तो आप देखिए हमारे यहाँ की जो अभी राजनीति है ना वर्तमान, इसने इसमें खाई जातियों में आप देख रहे हैं धर्म में बांट के रख दी है, वरना हमारे देश में किस तरह से लोग रहते थे। मुसलमानों में भारत के सबसे उत्साही समर्थक हैं देवबंद के पुरातन पंथी उलेमा। उलेमाओं ने 1857 की स्वाधीनता संग्राम में भी भाग लिया था और उसमें अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। और इन उलेमाओं ने 1857 की क्रांति में बड़ी बड़ी कुर्बानियां भी दी। उनमें से सैकड़ों को काला पानी की सजा देकर अंडमान भेज दिया गया था। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद दारुल उलूम देवबंद के संस्थापक मौलाना कासिम अहमद नानोटवी, जो स्वयं एक जाने माने आलिम थे, ने एक फतवा जारी कर मुसलमानों को कांग्रेस की सदस्यता लेने और अंग्रेजों को देश से निकाल कर बाहर करने के लिए कहा था। और उक्त उलेमा आम मुसलमानों के नेता थे और देश से अंग्रेजों की सत्ता को उखाड़ फेंकने के लिए प्रतिबद्ध थे। एक अन्य जाने माने आलिम मौलाना महमूद उल हसन ने हिंदुओं और मुसलमानों द्वारा अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने का संदेश पूरे देश में फैलाने का एक योजना, जिसे रेशमी रूमाल षड्यंत्र कहा जाता है, में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और आप देखें मौलाना महमूद उल हसन के अलावा अन्य कई उलेमाओं और आम मुसलमानों ने इस षड्यंत्र में भाग लिया था। मौलाना हसरत मोहानी एक प्रतिष्ठित उर्दू कवि और बुद्धिजीवी थे। इसके साथ साथ वह एक महान क्रांतिकारी भी थे, जिन्होंने स्वाधीनता की लड़ाई में हिस्सा लिया और बहुत कष्ट भी भोगे। वह बाल गंगाधर तिलक और उनके प्रसिद्ध नारे स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है के घोर प्रशंसक भी थे। देखिए, इसी तरह के वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि भारत हमारा जन्मसिद्ध, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो ये किसका नारा था? बाल गंगाधर तिलक। वह तिलक को तिलक महाराज के नाम से पुकारते थे। वह 1925 में स्थापित भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से भी एक थे। मौलाना कई बार जेल भी गए, उन्हें कड़ी सजाएं भी दी गई। गांधी जी तक देश के दूरगामी हितों की खातिर कुछ समय के लिए होम रूल लीग के लिए राजी हो गए थे, परंतु मौलाना इस मामले में किसी प्रकार के समझौते के पक्षधर नहीं थे। जब कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन में होम रूल प्रस्ताव पेश किया गया तो उस समय मौलाना को एक मुशायरे की तैयारी के बहाने अधिवेशन स्थल से दूर रखा गया, क्योंकि यह तय था कि वह प्रस्ताव का कड़ा विरोध करते। और खिलाफत आंदोलन के संबंध में भी अनेक भ्रांतियां हैं। खिलाफत आंदोलन महात्मा गांधी की अत्यंत बुद्धिमत्तापूर्वक रणनीति का हिस्सा था। इसके जरिए गांधी जी ने सफलतापूर्वक लाखों आम मुसलमानों को स्वतंत्रता आंदोलन से जोड़ा था। और दुर्भाग्यवश हमारे देश के का बुद्धिजीवी वर्ग इस आंदोलन को सही दृष्टिकोण से नहीं देखता है, परंतु इस तथ्य को कोई नहीं नकार सकता है कि इस आंदोलन के कारण ही बड़ी संख्या में मुसलमान स्वाधीनता आंदोलन का हिस्सा बने थे। और जो आप देख रहे हैं कि हिंदू मुस्लिमों के बीच खाई बनी हुई थी, वो भी पट चुकी थी इस समय। यह अलग बात है कि कमाल अतातुर्क के नेतृत्व में हुई क्रांति के कारण यह आंदोलन समाप्त हो गया था। अली बंधुओं मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली इसी आंदोलन की उपज थे। अली बंधुओं ने भारतीय स्वाधीनता संग्राम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। उनकी मां भी स्वतंत्रता संघर्ष के प्रति भी उतनी ही प्रतिबद्ध थी। जीवन के अंतिम समय में मौलाना मोहम्मद अली के गांधी जी ने गंभीर मतभेद हो गए थे, परंतु अपनी मृत्यु से पहले उन्होंने यह इच्छा व्यक्त की थी कि उन्हें यरूशलेम में दफनाया जाए, क्योंकि वह गुलाम भारत में नहीं दफन होना चाहते थे। और खिलाफत आंदोलन के दौरान कुछ मुसलमानों ने ब्रिटिश भारत को दारुल हर्ब युद्ध का घर घोषित करके अफगानिस्तान पलायन करना शुरू कर दिया था, ताकि वह निर्वासित सरकार स्थापित कर अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष का संचालन किया जा सके। और इस पलायन के मुख्य प्रेरणा स्रोत थे मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी, और उन्होंने अफगानिस्तान में स्वतंत्र भारत की अंतरिम निर्वासित सरकार बनाई थी और राजा महेंद्र प्रताप इस सरकार के राष्ट्रपति थे और मौलाना उबैदुल्लाह प्रधानमंत्री थे। दुर्भाग्यवश अफगानिस्तान की बादशाह ने ब्रिटिश सरकार के दबाव में आकर वहां पहुंचे मुसलमानों को अपने देश से निकाल दिया था और इस कार्रवाई में हजारों मुसलमान मारे गए थे।
स्वाधीनता आंदोलन के एक अन्य चमकीले सितारे थे मौलाना हुसैन अहमद मदनी। उन्होंने देश के विभाजन का जमकर विरोध भी किया था। वह महान कवि और चिंतक इकबाल तक से भिड़ गए थे और राष्ट्रीय एक मुद्दे पर इकबाल के विचारों को चुनौती भी दी थी। उन्होंने जिन्ना के दो राष्ट्र सिद्धांत को भी चुनौती दी और कुरान और हदीस से लेकर से लिए गए उदाहरणों से यह साबित किया कि दो राष्ट्र सिद्धांत को इस्लाम की मंजूरी नहीं है। और मौलाना हुसैन अहमद को कड़े विरोध का सामना भी करना पड़ा। मुस्लिम लीग के कार्यकर्ताओं ने कई स्थानों पर उनके साथ दुर्व्यवहार भी किया, उन्हें जूतों की मालाएं भी पहनाई। और स्वतंत्रता आंदोलन में मौलाना आज़ाद और सरहदी गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान की स्वर्णिम योगदान को कोई नहीं भुला सकता है। दोनों अपनी अंतिम सांस तक भारत की आज़ादी के दीवाने बने रहे और खान अब्दुल गफ्फार खान एकमात्र ऐसे नेता थे जिन्होंने देश के विभाजन को कभी स्वीकार नहीं किया। उन्होंने कांग्रेस कार्य समिति की बैठकों में विभाजन का भी विरोध किया था। और जब नेहरू सरदार पटेल तक से ने इसे अपरिहार्य मानकर स्वीकार कर लिया था तो मौलाना आज़ाद ने विभाजन का विरोध करते हुए लेख लिखा था। इस विषय पर उससे बेहतर शायद ही कुछ लिखा गया होगा। और इन मुस्लिम नेताओं को स्वाधीनता संग्राम के इतिहास में वह स्थान नहीं मिला जिसके वे लायक थे। तो ये भी रहा है। चलिए, तो आपका इस तरह से आप देखिए आज़ादी में, स्वतंत्रता आंदोलन में जिन लोगों की भूमिकाएं रही हैं तो उनके बारे में जान लिया है। और आप देखिए बाकी लोगों के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ा है, चाहे आप देखिए भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु हों, महात्मा गांधी हों, जवाहरलाल नेहरू हों, एक खासकर आपके टॉपिक हैं, इन्हें देखना जरूरी था। तो इस तरह से स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न वर्गों की भूमिका वाला भी चैप्टर कवर हो जाता है। आपके सवाल हों, कुछ सुझाव हों तो आप लोग बता सकते हैं, नीचे लिखिएगा आप लोग। अगली क्लास में हम लोग आधुनिक भारत में जो चर्चित व्यक्ति रहे हैं उन पर बात करेंगे, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे हम लोग, ठीक है।